गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ इस खूबसूरत फूलों के साथ में। फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये है रेन लिली। रेन लिली एक बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है। फ्रेंड्स, आज इस प्लांट के बारे में आपको पूरी जानकारी मैं देने वाली हूँ, वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों, ये जो प्लांट है ये बहुत अच्छी हैवी फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है, तो आप इसके लिए जो है किसी भी प्रकार का पॉट ले सकते हैं। देखिए, ये मैंने जो है दो लीटर की जो bottle होती है उसमें इस प्लांट को लगाया हुआ है। दो साल से ऊपर हो चुके हैं इस प्लांट को इसमें लगे हुए और ये इसी प्रकार मुझे फ्लावरिंग हर साल देता है। और इसमें देखिए, ये मेरा इस बार का सबसे पहला फ्लावर खिला है रेन लिली का। तो फ्रेंड्स, रेन लिली जो है बल्ब के द्वारा लगाया जाता है। इनके जो बल्ब होते हैं वो जैसे प्याज होता है उसी प्रकार के छोटे-छोटे इनके बल्ब होते हैं। यदि आप इनका एक बल्ब भी अपने garden में लगा लेंगे तो आने वाले समय में आपके पास इसके ढेरों प्लांट इससे आप तैयार कर लेंगे, क्योंकि इनके बल्ब होते हैं वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं। आप उनके बल्ब को सेपरेट करके एक नया प्लांट भी बना सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आप जो है एक वेल्डन मिट्टी बनाइएगा और दूसरा आप इसे जो है किसी भी प्रकार का महीने में, दो महीने में, महीने या पंद्रह दिन के अंदर में किसी भी प्रकार का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, चाहे गोबर की खाद हो या वर्मी कंपोस्ट हो या केले के छिलके या सब्जियों के फलों के छिलके, किसी भी प्रकार का फर्टिलाइज़र आप इसको दे सकते हैं। इनके जो फ्लावर होते हैं वो गुच्छों में आते हैं और इनमें जो है कॉमन हमें तीन कलर दिखाई देते हैं। एक होता है पिंक कलर, एक होता है येलो कलर और एक होता है वाइट कलर। ये तीन कलर हमको रेन लिली में जो है कॉमन दिखाई देते हैं। दूसरा, आप इनको जो है किसी भी प्रकार के पॉट में लगा लीजिए, आपको अच्छी फ्लावरिंग ही देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये एक परमानेंट प्लांट भी है और ये बहुत ही hardy प्लांट भी है। आप इसे अपने garden में ऐड करेंगे तो देखिएगा ये बारिश में ऐसे फ्लावर आपको देगा कि आपका जो garden है फूलों से महक उठेगा, क्योंकि इनके जो फूल होते हैं वो गुच्छों में ही आते हैं और जैसे ही बारिश होगी और इनमें फ्लावर आने शुरू हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये पौधा आप अपने garden में ज़रूर लगाएं, आपको पता भी नहीं चलेगा जबकि आपके garden में इसके कितने प्लांट इस तरह तैयार हो जाएंगे। देखिए, ये दो लीटर की बोतल में मैंने लगाया हुआ है प्लांट और ये देखिए, ये मैंने एक छोटे से बेकार जो मेरे रसोई घर का डिब्बा है उसमें लगाए हैं इनके बल्ब। और एक मैंने ये देखिए ये लगाया है एक छोटी सी एक लीटर की बोतल में इसके ये बल्ब इसमें भी मैंने लगाए हैं। दूसरा ये देखिए, ये भी मैंने एक छोटी सी बोतल में इसके बल्ब को लगाया हुआ है। और अभी कुछ समय पहले ही मैंने देखिए ये जो बल्ब है, ये बिसलेरी के पानी की जो bottle होती है उसमें अभी ही कुछ समय पहले मैंने इनके कुछ बल्ब इसमें भी लगाए हैं। ये देखिए आप। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये इतनी इजीली मल्टीप्लाई हो जाता है कि इसको आप जो है एक से अनगिनत तैयार कर लेंगे कि ये आपके garden में इतने हो जाएंगे कि आपको इनको अपने फ्रेंड सर्कल में भी देना पड़ सकता है। इस प्लांट को आप ओवर वाटरिंग फ्रेंड्स बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि ये प्लांट जो है ओवर वाटरिंग से मर भी सकता है। इनके जो बल्ब होते हैं वो गल सड़ के मर भी सकते हैं, क्योंकि ये प्लांट बल्ब के द्वारा लगाया जाता है, इसलिए ओवर वाटरिंग इसको बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है। और आप देख सकते हैं इनके फूल होते हैं, गुच्छों में इनमें फ्लावर आते हैं। आपका जो पॉट होता है वो फूलों से पूरा भर जाता है, इतनी अच्छी इनमें फ्लावरिंग होती है। मैंने इनके कई प्लांट जो है तैयार किए हुए हैं। ये देखिए, ये मेरे पास ढेरों प्लांट है, ये सब रेन लिली है। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं रेन लिली है लगा हुआ, और वहाँ पर भी आप देख रहे हैं रेन लिली है। तो ये इतनी इजीली जो है मल्टीप्लाई हो जाता है कि मैंने इसके जो है ढेरों प्लांट इसमें तैयार किए हुए हैं। और ये कुछ अभी मैंने बोतलों में भी लगाए हैं, क्योंकि इतना इजी टू ग्रो प्लांट है कि इनको मैं जो है छोटी-छोटी बोतलों में भी लगा लेती हूँ। और ये देखिए, ये मैंने छोटी-छोटी बोतलों में लगाए हैं और बहुत जल्द देखिएगा इनमें भी फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। और ये भी मैंने कुछ अभी इनमें भी बल्ब लगाए हैं, ये एक दो बल्ब इनमें भी लगे हुए हैं। और ये देखिए, मैं दिखा देती हूँ आपको इसका बल्ब कितना, आ, कितना छोटा इनका बल्ब होता है फ्रेंड्स। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, एक मिनट। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे ये बल्ब है इनका, देखिए ये है, ये आप देख रहे हैं, ये देखिए। और ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं और इनके छोटे-छोटे देखिए साइड में बेबी प्लांट और भी तैयार हो रहे हैं। आप देख रहे होंगे ये एक बड़ा बल्ब है और इसके साथ में ये छोटे-छोटे इसके बेबी प्लांट और भी तैयार हो रहे हैं। इस प्रकार का इनका बल्ब होता है फ्रेंड्स, ये देखिए। और आपकी ये देखिए इनमें रूट्स भी कितनी अच्छे से डेवलप हो रही हैं, ये देख सकते हैं। तो ये प्लांट इतना hardy होता है ना, तो इसको लगाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आप अच्छी फ्लावरिंग चाहते हैं, हैवी फ्लावरिंग चाहते हैं अपने garden में देखने के लिए, तो ये प्लांट आप ज़रूर अपने garden में लगाएं। और ये नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल भी जाएंगे। इनके बल्ब जो होते हैं वो बहुत ही इजीली मिल जाते हैं। ये देखिए, ये बल्ब हैं और ये मल्टीप्लाई होते रहते हैं। और ये मैंने कितनी छोटी-छोटी बोतलों में लगाए हुए हैं। ये देखिए, बहुत छोटी जो बोतल होती है उसमें लगाया हुआ है ये प्लांट मैंने, ये देखिए।
तो फ्रेंड्स, ये प्लांट लगाना बहुत आसान है और ये एक अच्छी फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है और ये मेरा फेवरेट प्लांट भी है, तो इसको बिल्कुल भी ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये प्लांट आप ज़रूर लगाएं, बहुत ही हार्डी है, लो केयर का प्लांट है। तो ये थी आज की जानकारी फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Happy gardening.